हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब। आज मैं आपके साथ इस डिज़ाइन की वीडियो शेयर करने वाली हूँ। ये मेरे एक सब्सक्राइबर ने मुझे पिक भेजी है और डिज़ाइन बताने के लिए बोला है। तो ये डिज़ाइन बनाने में बहुत ज़्यादा आसान है, सिर्फ एट रो का डिज़ाइन है और इस डिज़ाइन को बनाने के लिए जो हमें फंदे चाहिए वो सिक्स सिक्स के मल्टीपल से फंदे चाहिए। जैसे इसमें इन्होंने नाइन्टी फंदे बॉर्डर में डाले हुए हैं, ऊपर डिज़ाइन को सेट किया हुआ है। आप एक दो फंदे डिज़ाइन के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा हो सकते हैं। पीछे वाला पार्ट सिंगल बनाया हुआ है, आगे वाला पार्ट इन्होंने दो पार्ट्स में बनाया हुआ है। उसके बाद गले पे भी, गले पर भी क्रोशिया से किंगरी की हुई है और आगे भी उसके बाद डोरी डाली हुई है। तो इस तरह से कुछ फैंसी सी लुक दी हुई है इन्होंने अपनी इस ब्लाउज़ को। आप भी ऐसे ही बना सकते हो, ये बहुत ज़्यादा आसान और इजी डिज़ाइन है। तो चलिए पहले डिज़ाइन को बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पर सिलाई में मैंने फंदे ले लिए हैं, पच्चीस फंदे डाले हैं हमने सिलाई में, छः चौका चौबीस और एक फंदा एक्स्ट्रा, तो टोटल ये हमने ट्वेंटी फाइव फंदे लिए हैं। और फंदे डालने के बाद फर्स्ट रो इसकी आपने पहले नीचे बॉर्डर बना लेना है। जैसे मैंने आपको बताया है, दो सीधे दो उल्टे का, आपको कोई भी बॉर्डर जो अच्छा लगता है आप इस पर बना सकते हो। तो ये बॉर्डर बनाने के बाद डिज़ाइन की फर्स्ट रो सीधी तरफ से स्टार्ट होगी। तो पहले फंदे को हमने उतारना है। पहले फंदे को उतारने के बाद अब यहाँ पर एक फंदा सीधा बना लेंगे। ये एक फंदा सीधा बनाया, एक दो तीन, ये तीन फंदे हैं हमारे। अब ये तीसरे फंदे में इस तरह से सिलाई डालनी है हमने और इन दोनों फंदों के ऊपर से गिरा देंगे। अब इस फंदे को सीधा बनाएंगे, धागा अपनी तरफ करेंगे, ये एक फंदा सीधा, यहाँ पर जाली डाली, ये एक फंदा सीधा हो गया, ये दो फंदे सीधे। तो ये टोटल छह फंदों का डिजाइन है, ठीक है। इस एस स्टिच को छोड़कर यहाँ से यहाँ तक जो हमने डिजाइन डाला है, बार बार पूरी सिलाई में आपने जितने भी फंदे हैं इसी डिजाइन को रिपीट करते जाना है। एक फंदा सीधा बना लेना है, फिर ये तीन फंदों में से तीसरे फंदे को ऊपर से गिरा देंगे। तो ये दो फंदे रह गए, दो फंदों में से एक फंदा सीधा बनाएंगे, यहाँ पर जाली डालेंगे, ये एक फंदा सीधा, उसके बाद ये दो फंदे सीधे, ये छह फंदे हैं, छह फंदे हमारे कंप्लीट होते हैं। इसी डिजाइन को फिर से बनाएंगे, ये एक फंदा सीधा, अब ये एक दो तीन फंदे हैं ना, दो को छोड़ेंगे, इस तीसरे फंदे में आगे से इस तरह से सिलाई डालेंगे, इन दोनों के ऊपर से गिरा देंगे। गिराने के बाद पहले फंदे को हम सीधा बनाएंगे, धागा अपनी तरफ करेंगे, यहाँ पर जाली डालते हुए ये एक फंदा सीधा, अब ये दो फंदे सीधे। यहाँ पर अब फिर से डिजाइन को रिपीट करेंगे, एक फंदा सीधा, ये बीच में हमारे तीन तीन फंदे सीधे आते जाएंगे। ये जाली वाला डिजाइन डालेंगे और तीन फंदे सीधे बनाएंगे। देखिए ये तीन फंदे सीधे बनाने के बाद इन तीन फंदों में से इस फंदे में ऐसे सिलाई डालते हुए ऊपर से गिरा देंगे, ये एक फंदा सीधा बनाएंगे, धागा अपनी तरफ करेंगे, यहाँ पर जाली डालेंगे, ये फंदा सीधा, फिर तीन फंदे सीधे, एक दो तीन। फिर ये एक, दो, तीन फंदे इसे उठाएँगे, तीसरे फंदे में सिलाई डालते हुए ऊपर से गिरा देंगे। एक फंदा हम सीधा बनाएँगे, धागा अपनी तरफ़ करेंगे, यहाँ पर जाली डालेंगे, ये एक फंदा सीधा, ये लास्ट का एक फंदा सीधा, ये एस स्टिच भी सीधा। ऐसे करते हुए हमने ये पूरी रो बनाकर कंप्लीट कर लेनी है। अब उल्टी तरफ़ से इस डिज़ाइन में जितनी भी हमारी सिलाइयाँ डलेंगी ना, ये सारी उल्टी उल्टी ही डलेंगी। उल्टी तरफ़ से और कोई डिज़ाइन नहीं आएगा हमारा। हमने इसी तरह से पूरी रो उल्टी उल्टी बना लेनी है। अब आगे हम थर्ड रो में, थर्ड रो सीधी तरफ़ से इस फ़र्स्ट फंदे को उतारेंगे। उतारने के बाद एक फंदा ये, एक फंदा ये, इन दोनों फंदों को आगे से सिलाई डालते हुए हमने इस तरह से दो का एक कर देना है। दो का एक करने के बाद धागा अपनी तरफ़ करेंगे, यहाँ पर जाली डालेंगे, ये जाली वाले फंदे को सीधा बनाते हुए इस तरह से। फिर से धागा अपनी तरफ़ करेंगे क्योंकि यहाँ पर हमने जाली डालनी है। इस फंदे को उतार कर ऐसे सीधा कर लेंगे, एक फंदा ये, एक फंदा ये, दोनों में पीछे से सिलाई डालते हुए दो का एक कर देंगे। उसके बाद एक फंदा सीधा। अब इस एस स्टिच को छोड़कर यहाँ से यहाँ तक जितना हमने डिज़ाइन बनाया है, इसी डिज़ाइन को बार बार रिपीट करते जाना है। स्टार्टिंग में आगे से सिलाई डालते हुए दो का एक करेंगे, जाली डालेंगे, एक फंदा सीधा, फिर से जाली, इस फंदे को उतार कर सीधा करेंगे, पीछे से सिलाई डालते हुए दो का एक कर दिया और जाली भी हमने डाल दी, एक फंदा सीधा, फिर से इसी डिज़ाइन को रिपीट करेंगे, एक फंदा ये, एक ये, आगे से सिलाई डालते हुए दो का एक कर देंगे, धागा अपनी तरफ़ करेंगे, यहाँ पर जाली डालेंगे, ये एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ़ फिर से जाली डालेंगे, इस फंदे को ऐसे सीधा करेंगे, दोनों में सिलाई डालेंगे, पीछे से दो का एक कर देंगे। दो का एक करने के बाद फिर से एक फंदा सीधा, क्योंकि इधर भी दो का एक हो रहा है, इधर भी दो का एक हो रहा है, तो दोनों तरफ़ हमने जाली ज़रूर डालनी है। इस डिज़ाइन में जितने फंदे हमने कम करने हैं उतनी बार ही जाली डालनी है। पहले हमने फ़र्स्ट रो में एक फंदा कम किया था ना, ये फंदा ऊपर से गिराया था तो हमने एक जाली डाली थी, लेकिन अब हमने यहाँ भी फंदा कम किया है, यहाँ भी कम किया है, जैसे दो फंदे घटाए हैं वैसे ही दो बार ये जाली डाली है, ठीक है।
अब फिर से देखिए, आगे से सिलाई डालते हुए दो का एक करेंगे, धागा अपनी तरफ़ करेंगे, जाली डालेंगे एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ़ फिर से जाली डालेंगे, इस फंदे को उतार कर सीधा करते हुए दो का एक कर देंगे, एक फंदा सीधा। फिर आगे से सिलाई डालते हुए दो का एक करेंगे, धागा अपनी तरफ़ करेंगे, जाली डालेंगे एक फंदा सीधा, फिर से धागा अपनी तरफ़ इस फंदे को उतार कर सीधा करेंगे, दोनों में सिलाई डालेंगे, पीछे से दो का एक भी कर देंगे और यहाँ पर हमने जाली भी बना दी है। फिर एक फंदा सीधा, ऐसे करते हुए हमने ये पूरी रो बनाकर कंप्लीट कर लेनी है। अब उल्टी तरफ़ से हमारी फिर से ये रो उल्टी उल्टी ही बनेगी, क्योंकि उल्टी तरफ़ से इस डिज़ाइन में जितनी भी सिलाइयाँ डलनी है हमारी ऐसे ही सेम टू सेम आएगी आपकी, इसी तरह से उल्टी उल्टी। जाली वाले फंदों को भी देखिए आपने ऐसे ही सिलाई डालते हुए उल्टा ही बना लेना है। अब ये डिज़ाइन की हमारी फोर सिलाइयाँ, चार सिलाइयाँ कंप्लीट हो गई हैं, ये आधा डिज़ाइन भी हमारा बन गया है। अब ये डिज़ाइन तो सेम ऐसे ही बनना है, लेकिन इसकी जगह चेंज होगी। जैसे ये यहाँ पर चार डिज़ाइन बने हैं, अब हमारे तीन डिज़ाइन बनेंगे, यहाँ पर, यहाँ पर और यहाँ पर। देखिए ये रो पाँच हमने कैसे बनानी है, इस फर्स्ट फंदे को उतार लेंगे। उतारने के बाद ये एक फंदा सीधा बनाएँगे। अब इन दो फंदों को छोड़िए, यहाँ से रिपीट पैटर्न स्टार्ट होगा। एक, दो, तीन फंदे सीधे। तीन फंदे सीधे बनाने के बाद अब इन तीन फंदों पर जाली बनेगी। इस तीसरे फंदे में आगे से सिलाई डालेंगे, ऊपर से इसे गिरा देंगे। गिराने के बाद ये एक फंदा सीधा बनाएँगे, धागा अपनी तरफ़ यहाँ पर जाली डालेंगे, ये एक फंदा सीधा। अब इसी डिजाइन को पूरी सिलाई में रिपीट करेंगे, तीन फंदे सीधे बना लेंगे, फिर ये तीन फंदों पर जाली वाला डिजाइन बनाएँगे। फिर से देखिए ये तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन। अब ये तीन फंदे हैं हमारे, तीसरे फंदे में आगे से सिलाई डाली, ऊपर से गिरा दिया, एक फंदा सीधा बनाएँगे, धागा अपनी तरफ़ करते हुए यहाँ पर जाली डालेंगे, ये एक फंदा सीधा। फिर से तीन फंदे दोबारा से हमारे सीधे, एक, दो, तीन। और फिर से इन तीन फंदों पर से इस तीसरे फंदे में सिलाई डालते हुए ऊपर से गिरा देंगे, एक फंदा हम सीधा बनाएँगे, धागा अपनी तरफ़ जाली डालते हुए ये एक फंदा सीधा, ये एक, दो, तीन फंदे सीधे। और लास्ट के ये दो फंदे बचेंगे, इन्हें भी हमने सीधा ही बना लेना है। ऐसे करते हुए हमने इस डिजाइन की पांचवी रो पूरी बनाकर कंप्लीट कर लेनी है। अब रो सिक्स हमारी उल्टी तरफ से छठी सिलाई है ये हमारी, जिसे हमने पूरा उल्टा उल्टा ही बनाकर कंप्लीट कर लेना है इस तरह से।
अब रो सेवन सीधी तरफ़ से इस फ़र्स्ट फंदे को उतार लेंगे। ये एक एक्स्ट्रा फंदा है, इसे सीधा बनाएँगे। देखिए ये हो गया। अब ये दो फंदे सीधे, एक, ये दो, ठीक है। ये टोटल में हमारे एक स्टिच का और तीन फंदे सीधे हो गए। अब यहाँ पर हमने दो का एक करना है, ऐसे आगे से सिलाई डालते हुए दो का एक कर देंगे, धागा अपनी तरफ़ यहाँ पर जाली डालेंगे, ये फंदा सीधा। फिर से धागा अपनी तरफ़ यहाँ पर जाली डालेंगे, इस फंदे को उतार कर सीधा करेंगे, दोनों में सिलाई डालेंगे पीछे से, दो का एक कर देंगे इस तरह से, ठीक है। फिर ये एक फंदा सीधा, एक फंदा सीधा बनाने के बाद अब एक फंदा ये, एक ये आगे से सिलाई डालेंगे, दो का एक कर देंगे, धागा अपनी तरफ़ फिर से यहाँ पर जाली डालेंगे, एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ़ करेंगे, इस फंदे को उतार कर सीधा करेंगे, दोनों में सिलाई डालेंगे पीछे से, दो का एक कर देंगे, फिर से एक फंदा सीधा। उसी डिजाइन को बार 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 हमने रिपीट करते जाना है। डिजाइन तो सेम हमारा वैसे ही चलता जाएगा, बस इन सिलाई में हमारी ये जगह ही चेंज हुई है। फिर से यहाँ पर जाली डालेंगे, इस फंदे को उतार कर सीधा किया, दो का एक कर देंगे। लास्ट में ये हमारे पास चार फंदे बचेंगे जिन्हें हमने सीधा ही बना लेना है। और उल्टी तरफ़ से आठवीं सिलाई हमारी पूरी उल्टी आएगी। ये आठ सिलाइयाँ बनाने के बाद आपने इसे क्या करना है, फ़र्स्ट रो से डिज़ाइन को दोबारा से शुरू कर लेना है। फ़र्स्ट रो मतलब कि यहाँ से इसे एक फंदे को उतारा, एक फंदा सीधा बनाएँगे, इन तीन फंदों पर वो वाला डिज़ाइन डलेगा, फिर ये तीन फंदे सीधे।
तो इस तरह से कुछ हमारा ब्यूटीफुल डिज़ाइन बनकर रेडी हो जाएगा। अगर आज की वीडियो आपको पसंद आई हो, बताने का तरीका अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना है। वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। अगर आप भी मेरे को ऐसे ही पिक भेजना चाहते हो तो प्लीज़ पिक इस तरह से जैसे है ये वाली डिज़ाइन हमेशा आपका अच्छे से दिखना चाहिए। ब्लर नहीं फ़ोटो भेजिए तो बिल्कुल भी कुछ नहीं पता चलता है तो डिज़ाइन को हम कैसे बनाएंगे। तो प्लीज़ पिक क्लियर होनी चाहिए। तो फिर मिलती हूँ मैं एक नई वीडियो के साथ। बाय। पहले ये बनाइए, बहुत सुंदर लगेंगे आप इसमें।